जय श्री कृष्णा, स्वागत है आपका सारथी त्रिशला के साथ। कैसे हैं आप लोग? आज हम जिस विषय पर बात कर रहे हैं, बात तो बहुत छोटी सी है, पर बहुत उपयोगी भी है और बहुत ज़रूरी भी है। आज हम बात करेंगे बच्चों के ऊपर। बहुत दिन हो गए बच्चों के ऊपर बात नहीं की हमने। बच्चों को लेकर कुछ चीज़ें हमें ज़रूर करते रहना चाहिए। बच्चे बड़े नटखट होते हैं, बहुत ज़्यादा शरारती होते हैं, छोटी-छोटी चीज़ों में इतने क्यूट लग जाते हैं भाई कि हमारी नज़र खाते रहते हैं। बच्चों का शरीर और बच्चों की ऊर्जाएं इतनी ज़्यादा कमज़ोर होती हैं कि उनके ऊपर नकारात्मक शक्ति तुरंत प्रभाव डाल लेती है। वैसे तो हर माँ ये काम करती है, लेकिन चूँकि मैं आपकी एस्ट्रोलॉजर भी हूँ, वास्तुशास्त्री भी हूँ, चेहरा भी देखती हूँ, आवाज़ भी पढ़ती हूँ और हाथों की लकीरें भी पढ़ लेती हूँ और आपकी माँ भी हूँ, गुरु भी हूँ, सारथी भी हूँ, तो आपको कुछ चीज़ें बताने चली आती हूँ। अगर आप कुछ चीज़ें नियमित रूप से अपने बच्चों के लिए करते हैं तो इससे आपको बहुत फ़ायदा मिलता है। जैसे क्या, राई, नमक, मिर्च, तीनों को अगर आप एक सफ़ेद पेपर में बांध के बच्चों के सर से सात बार घुमा के शनिवार की शाम को घर के बाहर जला देते हैं तो इससे उनकी नज़र उतर जाती है। जिन बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लगता, अगर आप उन बच्चों को चंदन की लकड़ी घिसकर माथे पर लगाना चालू करते हैं तो इससे बच्चों की बुद्धि कुशाग्र हो जाती है। हनुमान जी की नियमित पूजा बच्चों को करानी चाहिए। माँ सरस्वती को पीले पुष्प चढ़वाने चाहिए। बच्चों के हाथ से अगर आप बुधवार को गणपति जी को दो लड्डू का भोग लगाते हो तो इससे बच्चों के अंदर बल भी आता है और बुद्धि भी आती है। कुछ विशेष चीज़ें जो मैं और आपको बताना चाहती हूँ। अगर आप बच्चों के हाथ से शनिवार के दिन एक तांबे की कटोरी या एक तांबे की प्लेट के अंदर काले तिल और साथ में काली उड़द रखकर दान कराते हो तो ऐसा करने से आपके बच्चे का भविष्य बहुत ज़्यादा प्रभावशाली और सुखद हो जाता है। किसी भी ग्रह की पीड़ा उसके ऊपर क्यों ना आने वाली हो, समय से पहले ही वो ख़त्म हो जाती है।
अगर आप राई के अंदर मेहंदी मिलाकर शनिवार के दिन अपने बच्चे के सिर पे से लेकर पैर तक सात बार घुमा के, बच्चे को बिल्कुल सीधा खड़ा कर लीजिए, सिर से लेकर पैर तक अगर सात बार घुमाकर आप उस कटोरी को पीपल के पेड़ के नीचे छोड़ आते हो तो आपके बच्चे की हर अला बला, हर नज़र दोष, किसी के द्वारा भी उस पर लगाया गया कोई भी तरह का नकारात्मक एक टोटका उस बच्चे को सेव कर लेता है, उस बच्चे को बचा लेता है। कुछ बच्चे बहुत ज़्यादा रोगी हो जाते हैं, पीड़ित रहते हैं, बार-बार चोट खाते हैं, बीमार बहुत होते हैं। आपको रविवार के दिन उनके सिर पे से एक सिक्का वार के चुपचाप चौराहे पर डाल आना चाहिए। बच्चे अगर बहुत शरारत करते हैं, आपकी बिल्कुल बात नहीं मानते हैं और पढ़ाई में बिल्कुल ध्यान नहीं देते हैं, आपको उनके कमरे में पहली बात तो मोरपंख ज़रूर रखना चाहिए, पर आपको उन बच्चों को नियमित तौर पर सुबह उठकर सूर्य को अर्घ ज़रूर दिलाना चाहिए। ऐसा करने से उन बच्चों के जीवन में बहुत ज़्यादा ऊर्जा का संचार होता है। बहुत छोटी-छोटी बातें थी, बताने चली आई। माँ जब अपने बच्चों को खिलाती हैं, पिलाती हैं, कोशिश करें कि उसके अंदर तुलसी का सेवन ज़रूर कराएं। अगर आप मसूर की दाल बच्चे को मंगलवार के दिन खिलाते हैं तो इससे बच्चे की आत्मविश्वास की कमी कभी नहीं होती और बच्चे के अंदर एक कॉन्फिडेंस लेवल हमेशा बना रहता है। मूंग की दाल का चिला आपको बच्चे को ज़रूर खिलाना चाहिए। सोमवार, मंगलवार, बुधवार और शुक्रवार ज़रूर खिलाना चाहिए। अगर आप इन दिनों में बच्चे को मूंग की दाल का चिला खिलाते हैं तो बच्चे के साथ में हमेशा एक सकारात्मक सोच और एक पॉजिटिविटी बनी रहती है। चलिए भाई, आज के लिए बस इतना ही। मैं फिर आऊँगी कुछ नया, कुछ अलग, कुछ अद्भुत लेकर। तब तक के लिए मुस्कुराते रहिएगा, रिश्तों में मजबूती बना के रखिएगा, अपने साथी के साथ यूं जुड़े रहिएगा, प्यार देते रहिएगा, प्यार लेते रहिएगा, ख्याल रखिएगा अपना और उनका जिनसे आप प्यार करते हैं। मैं फिर जल्द आपसे मिलने आऊँगी, तब तक के लिए जय श्री कृष्ण।
सारथी माँ त्रिशला ज्योतिष के क्षेत्र में विश्वविख्यात नाम है। ज्योतिष शास्त्र में पीएचडी माँ त्रिशला पिछले 22 वर्षों से ज्योतिष की सभी परंपरागत विधाओं के साथ साथ अनेक दुर्लभ गुण विधाओं जैसे परछाई एवं नब्ज के अध्ययन से अपनी सटीक भविष्यवाणी और पूर्वानुमान के लिए विख्यात हैं।
अपने उपायों द्वारा लाखों लोगों का जीवन संवार चुकी माँ त्रिशला लगातार 2016 से ज्योतिष विभूषण अवार्ड प्राप्त कर रही हैं। साल 2018 में उन्हें उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने ज्योतिष विभूषण अवार्ड से सम्मानित किया था और साल 2016 में उन्हें राजस्थान में बेस्ट एस्ट्रोलॉजर के अवार्ड से नवाजा जा चुका है।